omshanti. आप सबका स्वागत है। आज हम 30 नवंबर के ईश्वर वरदान में पहुँचे हैं। हर इंसान चाहता है कि वो खुश रहे, सुखी रहे, लेकिन वो चीज़ों को बटोर करके, जीवन में सफलता पा करके, दुनियावी सफलताओं को पा करके, धन संपत्ति को बटोर करके, इकट्ठा करके वो सोचता है कि मैं सुख और शांति को पा सकता हूँ। वो चीज़ें ज़रूरी हैं, लेकिन कितने लेवल तक ज़रूरी हैं उसको जानना भी हमें ज़रूरी है। तो आज परमात्मा कहते हैं कि सच्ची खुशी कैसे मिलती है, तो उसका आंसर है जीवन में दिव्य गुणों के फूलों की फुलवाड़ी द्वारा खुशहाली। किसके द्वारा? दिव्य गुणों के फूलों की फुलवाड़ी द्वारा खुशहाली। खुशहाली किससे मिलेगी? जब आपके अंदर दिव्य गुण होंगे। का अनुभव करने वाले everhappy भवा। और happiness भी कब आएगी? जब आपके अंदर क्वालिटीज़ होंगी, डिवाइन क्वालिटीज़, जैसे कि patience, tolerance हो गया, नम्रता, धैर्यता, सद्भाव, सादगी हो गया, है ना, रॉयल्टी होगी, लॉयल्टी होगी, ट्रस्टवर्दीनेस हो गई, सारे जो गुण हैं आपके अंदर, ये अगर आपके अंदर ज़्यादा होंगे तो आप खुश रहोगे, आप सुखी रहोगे, क्योंकि आपको उसी वाइब्रेशन वाले लोग आपकी तरफ आएंगे। लेकिन आप खुद ही अगर घप-, घपला करने वाले, झूठ बोलने वाले, अनकाइंड हो गए, क्रोधी हो गए, हेटफुल हो गए, है ना, घृणा नफरत करने वाले हो गए, तो आपको वैसी आत्माएं आपके साथ में मिलेंगी जो कि आपको वही एनर्जी वापस ट्रांसफ़र करेंगी। जो आप फेंकोगे दुनिया में वो आपको मिलेगा, वैसी लग के लोग मिलेंगे। तो इसलिए क्यों ना हम दिव्य गुणों को धारण करना शुरू करें ताकि हमारा ही जीवन बेटर होता जाए। सदा खुशहाल अर्थात भरपूर संपन्न। पहले कांटों के जंगल में जीवन थी, है ना। कलयुग में हम कैसे थे, हमारे को पता ही नहीं था कि लोग हमारे साथ ऐसे क्यों बिहेव करते हैं, हमारे साथ में ऐसे प्रॉब्लम्स क्यों आती हैं। हमने उनको अट्रैक्ट किया है जाने अनजाने में। किसी ने हमारे साथ क्रोध किया, किसी ने हमारे साथ में बुरा व्यवहार किया है, बर्ताव किया है, तो हमने वो चीज़ अट्रैक्ट करी क्योंकि कहीं ना कहीं सबकॉन्शियस माइंड में हम आत्माएं वो वाइब्रेशंस बाहर फेंक रही थी। तो उसी टाइप के लोग हमें मिले, उसी जगह पर हम गए, उसी जगह पर हम पैदा हुए, उसी जगह पर हमारी शादियाँ हुई, उसी जगह पर हम बसे आकर के, क्योंकि हमारे अंदर वो वाइब्रेशंस थी। अब सॉल्व किसको करना है, ठीक किसको करना है, उस एनर्जीज को हमें ही ठीक करना है। तो उसके लिए चेंज हमें होना है, हमें औरों को मार पीट करके, धमकी दे करके चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, उसमें बहुत एनर्जी चाहिए। पहले कांटों के जंगल में जीवन थी, अभी फूलों की खुशहाली में आ गए। सदा जीवन में दिव्य गुणों के फूलों की फुलवाड़ी लगी हुई है। हमें अंदर क्वालिटीज़ मिल रही हैं, जितना मुरली पढ़ेंगे उतने हमें अंदर परमात्मा के कैरेक्टर्स, उनकी क्वालिटीज़ पता चलेगा कि अच्छा परमात्मा ने ऐसे किया, परमात्मा ये बोल रहे हैं अपने अंदर चेंज करो, हमारे अंदर वो क्वालिटीज़ बढ़ेंगी। इसलिए जो भी आपके संपर्क में आएगा उससे दिव्य गुणों के फूलों की खुशबू आती रहेगी। आपके बिहेवियर से, आपके बात करने के तरीके से उनको लगेगा कि हाँ ये जो लोग हैं ये अच्छे लोग हैं, इनके साथ में हमें अच्छे से व्यवहार करना है, हमें अपने आप को चालू या अपने आप को बहुत स्मार्ट नहीं दिखाना है, या हमें अपने आप को बचाने की कोशिश नहीं करनी, because ये ऐसे लोग नहीं हैं। वो ऑटोमेटिकली ठंडे पड़ जाएंगे आपके सामने। लेकिन अगर आप चालूपंथी, अगर आप गलत तरीके से करेंगे व्यवहार, तो दूसरा वाला उस तरह से भी क्या करेगा, उसके अंदर का भी रावण आप जगा दोगे। तो हमें ना अपने अंदर का रावण जगाना है, ना किसी और के अंदर का रावण जगाना है। और खुशहाली देख करके खुश होंगे, शक्ति का अनुभव करेंगे।
खुशहाली औरों को भी शक्तिशाली बनाती और खुशी में लाती है, इसलिए आप कहते हो कि हम everhappy हैं। खुशहाली औरों को भी शक्तिशाली बनाती और खुशी में लाती है। अगर हमारे अंदर दिव्य गुण होंगे तो हम भी खुश और भी हमारे साथ खुश, इसलिए आप कहते हो कि हम everhappy हैं। क्यों everhappy हैं? बिकॉज हम क्वालिटीज़ को यूज़ करते हैं अपने कर्म करने के लिए। हम अवगुणों को ना यूज़ करके गुणों को यूज़ करें, अवगुणों को यूज़ करेंगे खुद भी परेशान, खुद भी दुखी, और को भी दुखी, और गुणों को यूज़ करेंगे खुद भी खुशहाल और को भी खुशहाल। omshanti इसके साथ।